आयरुवेद में ऐसी के जड़ी बूटिया और पेड़ पोदे हैं जो ओश्दी का काम करते हैं इनी ओश्दी और जड़ी बूटिया में से एक है गुखरू का पीड यहाँ पोधा इसकी इन बाल सहीत आनेक बेमारियों को ठीक करने में काम आता है यहाँ पोधा भले ही दिखने में कितना छोटा क्यों ना हो लेकिन इसके असर जवरसत होता है इस पोधे का फोल, बीज, टेहनिया और जड़ सभी कुछ नकुछ आउश्दी बनाने के काम आती है चालिए आपके बताता है गोखरू किनकिन बेमारियों से लड़ने में काम आता है और इसे का यूज कैसे करते है चालिए आपके बताते है पहले इस पोधे को पुरुस में मेर हार्मोंस बढ़ाने के लिए भी जाना जाता है यह मेर हार्मोंस आपको इसका यूज करना है यह आपके अंदर मेर हार्मोंस गेरने के लिए बहुत ही फायदेमन होता है आपको बताते है कि यह प्रजन समता को बढ़ाने के लिए भी जड़ी बूटी की तरिया काम करता है गोखरू महिलाओं में बांजबन की समस्याओं को दूर करता है यह महिलाओं को बहुत फायदा करता है जिन महिलाओं को बच्चा नहीं होता उनके लिए बहुत ही फायदेमन्द है एक जीमा की बज़े से जब इसकीन पर खुजली होने लगती है तब गोखरू बड़ा काम आता है एक जीमा एक फिलमेटरिक तोचा समस्या है जबकि गोखरू के फल में एंटी फिलमेटरिक गुन पाय जाते हैं जो एक जीमा के खत्रे को कम कर सकता है गोखरू का सेवन हर्दिया से जुड़ी बीमारियों को दूर करने में मादगार है यह है खून में किलर्टर, बलर्ड सुवर और बीपी की समस्या को दूर करता है इसे व्यक्ति को नीमित सेवन करना चाहिए इसका क्रिड्नी की बीमारी काफी आम हो चुकी है मगर गोखरू गुर्दे में पड़ी पत्थरी को खत्म करने और उसके इलाज में सायक है इस पोधे को आरवेद में योरिन रिट्रेशन बुखार और गुर्दे की पत्थरी के लिए इसका सेवन किया जाता है योरिनरी ट्रेक इंफेक्शन काफी आम समस्य है गोखरू में मौजिद कुछ ऐसे तत्वर पाय जाते हैं जो इस समस्या को कुछ ही पल में ठीक कर सकते हैं चलिए आपको बताते हैं कि कैसे करें गोखरू का सेवन गोखरू के पाउडर को पानी के साथ उबाल कर पी सकते हैं आप आपको बताते कि गोखरू के अरक का सेवन भी किया जा सकता है गोखरू का अरक तुचा पर इस्तिमाल किया जा सकता है गोखरू के तने किसे गाड़ा बना कर उसे पिया जा सकता है आपको बताते हैं कि गोगुरु का सेवन कब करना चाहिए गोगुरु का सेवन सुबह और साम को करना चाहिए इसका सेवन करने से पहले एक बार डॉक्टर की सलफ चरोड़ लें दोस्तों अबर वीडियो फसंद आई है तो हमारे चैनल को साब्स्क्राइब करें और वीडियो को डाइक जिरू करें हमारे चनल पर व्रोजाना हेल्थ से संबनती वीडियो आती रहती है